इस्राइल हमास युद्ध की वज़े से पुरा मिडिल इस्ट युद्ध के जुआला मुखी पर बैठा है और ये कोई नहीं जानता कि कब ये जुआला मुखी फटेगा और अगर ऐसा होता है तो मिडिल इस्ट का नक्षा ही बदल जाएगा और इसमें इरान, यमन के हूती, लेबनान के हिजबुल्ला सबसे बड़े मास्टर माइंड साबित होंगे क्योंकि इन तीनों की तिकड़ी इस्राइल को निगलने के लिए तैयार बैठी है और जब इस्राइल ने लेबनान में पेजर डिवाइसों वाकी टॉकी में धमाके कराये तो सबसे पहले वो इरान ही था जो बॉफला उठा जी हाँ इरान ने पहले तो पेजर धमाकों में घायल हुए लोगों के इलाज की पेशकश की और उसके बाद अब इरान ने इस्राइल को दो टूक कह दिया है कि वो लेबनान हमले का बदला जरूर लेगा इससे पहले कि हम आपको ये बताएं कि अब इरान इस्राइल के खिलाफ क्या करने जा रहा है तो उससे पहले पेजर धमाकों में इरान क्यों बिल्विलाया है ये आपको बताते हैं दरसल 17 और 18 सितंबर 2024 को लेबनान में एक साथ सैकड़ो पेजर जुगाईस और वौकी टॉकी में धमाके हुए जिनमें 3000 से ज़ादा लोग घायल हुए और 37 से ज़ादा लोगों की जान चली गई और जब तक हिजबुला कुछ समझ पाता तब तक इसरायल ने अपना काम कर दिया और यही वज़ा है कि अब इरान उसकी ठाल बनकर सामने आया है इरानी सेना यानि इरान Revolution Guard Corps यानि IRGC के चीफ कमांडर मेजर जनरल हुसेन सलामी ने हिजबुला प्रमुक हसन नसरल्ला को एक पत्र लिखा है अपनी इस चिट्थी में उन्होंने हिजबुला से कहा है कि मैं घोशित करता हूँ कि इस तरह कातांकी हमला हताशा और इसरायल की नाकामी का नतीज़ा है जल्दी से प्रतिरोद की धूरी से कुचलने वाला जवाब मिलेगा और हम इसरायल के बरबर और आपराधिक ताशन के अंत के कवाह बनेंगे सलामी ने हिजबुला की सराहना करते हुए आगे कहा कि हिजबुला फिलिस्तीनियों के संगर्ष में उनकी मदद कर रहा है आपको और प्रतिरोद के लड़ाकों और लेबनान के महान लोगों को ये विशेश आशिरवाद मिला है कि आप अपने शरीर आत्मा और प्रियजनों की आत्मा के साथ दिना किसी देरी के मैदान में आए ताकि उत्पिडिक फिलिस्तीनियों विशेश कर गाजा के महान पूरिशा और महिलाओं की रक्षा हो सके आपको बता दे कि कमांडर सलामी ने अपनी इस चिट्थी में हिजबुला के ओपरेशन आर्बेन का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि हिजबुला ने कमांडर फौर्ट शुकुर की मौत का बदला लेने के लिए ओपरेशन आर्बेन दे पिछले महीने चलाया जिसने इस्राइल की इंटेलिजिंस और सैन अड़ो को हिला कर रख दी सलामी ने आगे कहा दुश्मन आमने सामने की लड़ाई में आयोग्य है वो जंग के मैदान के पीछो अपराद करके उन्हें अपनी उपलब्धी के रूप में दिखाता है जिससे वो लगातार अपनी हार के घोटाले को दुनिया से चिपाता रहा है सलामी ने ये भी कहा कि गाजा युद्ध के करीब एक साल बाद भी इसरायल अपने किसी भी मनसूबे में काम्याब नहीं हो पाया और पश्चिमी देशों के अंदेखे और कभी नरुकने वाले समर्थन की वज़े से इसरायल हर तरस के अपराद कर रहा है सलामी ने आगे कहा कि अपमानित इसरायल जो लगातार प्रतिरोध द्वारा केंदर उत्तरपूर्व और दक्षण से हमलों का सामना कर रहा है उसे पेजर्स और वाफिट ओफिस सिस्टम का इस्तमाल करके लेबनान की महिलाओं पुर्शों और बच्चों के खिलाब हमला किया वहीं दूसरी तरफ यूरोपी अभूमध्य मानवादिकार मॉनीटर ने इसरायल के इन हमलों की निंदा की है इस संस्था ने इसरायल के उपर लेबनान में नागरिकों पर बिना फेदभाव की ये हमला करने का आरोप लगाया और लेबनान में हमले की टाइमिंग भी बताती है कि इसरायल ने किसी भी तरह का कोई उपाय नहीं किया जिससे नागरिकों को बचाया जा सकी क्योंकि उस वक्त डिवाइस यूजर्स अपने घरों में परिवारों के साथ थे जिसकी वजह से बच्चों को मिला कर कई नागरिकों को छोटे आई जागरिकों को मिला करा दो अखने औरे प्रश वक्त यूजर्स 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 यूजर्स